सकते। तो आज जो हमारा सबसे पहला न्यूज है, तो आज का सबसे पहला, हाँ जी बहुत दिनों बाद, हाँ जी बिल्कुल बहुत दिनों बाद हम लोग मिले हैं, ठीक है। चलिए गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग। चलिए शुरू करें हम लोग। देखिए सबसे पहले आज जो 26, मैं आपको बता दूं कुछ न्यूज जो हमारा डेली रहेगा उसके बारे में भी हम लोग बात करेंगे। आज जो हमारा है 26 ऑफ जून है, 26 और 26 जून की जब हम बात करते हैं तो आज ही के दिन 26 जून 1975 को, 1975 को, आज जो है 48 साल हो चुके हैं किसका, जो भारत में नेशनल इमरजेंसी, राष्ट्रीय आपातकाल लगाया गया था। तो मैं पहले इसके बारे में आपको बता दूं, राष्ट्रीय आपातकाल जो लगाया गया था ये कब लगाया गया था, नेशनल इमरजेंसी, और ये 26 जून 1975 को इसकी सुबह मॉर्निंग में घोषणा की जाती है और इंदिरा गांधी जी के द्वारा ये रेडियो पर इसे पहली बार अनाउंस किया जाता है। ये भारत में पहली बार आपातकाल लगाया गया था। हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में भी आपातकाल के बारे में पूरा इसका जिक्र किया गया है कि आखिर आपातकाल जो लगाया जाता है वो किस केस में आपातकाल को लगाया जाता है, और इसी के बेस पर ये पूरी तरह से ये घटनाएं थी। हाँ जी, कैमरे में क्या दिक्कत आ रही है? आज आपका ये सही हो जाएगा, ठीक है, बट फिर भी मैं थोड़ा सा इसको एडजस्ट कर देता हूं। देखिए तो जो राष्ट्रीय आपातकाल लगाया गया था ये कब लगाया था? हाँ जी गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग, ठीक है। तो इस पर क्या हुआ था कि आपने देखा होगा प्रेसिडेंट प्रोक्लेम नेशनल इमरजेंसी, राष्ट्रपति ने इमरजेंसी की घोषणा की है। और ये कब होता है? जब 25 जून को आपने देखा होगा इलाहाबाद हाईकोर्ट ने जब पूरी तरह से इंदिरा गांधी जी को अपने पावर को पूरी तरह से सीज कर दिया गया था, तब जाके इन्होंने नेशनल इमरजेंसी का अनाउंसमेंट किया गया था। तो सबसे पहला क्वेश्चन आपसे अगर पूछा जाएगा, उसी जगह पर यह पहली बार इसकी घोषणा की गई थी 26 जून 1975। तो आपके पास जो आर्टिकल है, आर्टिकल जो हम बोलते हैं 352 से 360 में इसका जिक्र है। मैं आपको वन बाय वन करके मैं बता भी देता हूं ये टोटल जो आपातकाल हमारे देश में लगा था वो 21 महीने के लिए आपातकाल लगा था 21 मंथ। ये खतरनाक समय था, लग रहा था जैसे कहीं ना कहीं लोगों को एकदम घुटन सा महसूस हो रहा था। और उसी समय जब हुआ था तो ये आपातकाल चला था 1975 से लेकर, ये पूछा भी जाता 1975 से लेकर 1977, 1977 तक, लगभग 21 महीने तक ये पूरी तरह से आपातकाल घोषित किया गया था। और यहां पर जो हुआ था इसमें सबसे ज्यादा जो पावरफुल मतलब देखा जाए तो कहीं ना कहीं लोगों को परेशानी भी हुई थी, जबरन लोगों को जेल में भरा गया था, जिसमें आपने देखा होगा उस समय आया था भारत में वन चाइल्ड प्लान, मतलब हम दो हमारे दो का नारा लगा था, तो जेल में भी नसबंदी कर दिए जाते थे। उसमें बहुत सारी चीज जो हुआ था कहीं ना कहीं ये इफेक्ट किया गया था, ठीक है। और इसी में आपके पास एक होता है आपके पास जिसमें आप लोग खूब इसके बारे में पढ़ते हो, और यहीं पर पूरी राष्ट्रीय आपातकाल लगाया जाता है बावन, छप्पन और साठ। तो 52, 352, 356 और 360, तो 360 जो आर्टिकल है इसमें लगाया जाता है वित्तीय आपातकाल। तो वित्तीय आपातकाल की स्थिति कब आती है? जब आपके पास 360 के अंदर में आता है। 356 जो हमारे बीच में लगाया जाता है ये राज्य में लगाया जाता है आपातकाल, राज्यों के लिए। राज्यों के लिए जब आपातकाल राष्ट्रपति के द्वारा लगाया जाता है तो उसके लिए। और जब आप 52 की बात करते तो ये हमारा होता है राष्ट्रीय आपातकाल, नेशनल इमरजेंसी। तो हमारे यहां जो ये लगाया गया था वो था राष्ट्रीय आपातकाल था। तो ये तीन तरह की हम आपातकाल के बारे में पढ़ते हैं। एक होता है वित्तीय इमरजेंसी जब होती है, जब बहुत ज्यादा देश जो है मतलब किससे ग्रसित हो जाए, फाइनेंशियल क्राइसिस आ जाए। जैसे अभी आपने श्रीलंका में देखा होगा वहां पर वित्तीय क्राइसिस आ गई थी, तो ये कहीं ना कहीं सबसे ज्यादा लेके आया था, ठीक है। हाँ, अभी इंडिया में ये नहीं लगा। वित्तीय इमरजेंसी उन्नीस सौ इक्यानवे में आई थी, 1990 के समय में ऐसी सिचुएशन थी, लेकिन उस समय आपातकाल नहीं लगाया गया था, जबकि वो भी एक तरह से देखा जाए तो हमारा वित्तीय संकट होता है। और वित्तीय संकट आपका 1990s के समय में जो आया था 1990 में, और उन्नीस सौ इक्यानवे में हमारे देश में एलपीजी और पीपीपी को लागू किया गया था। तो ये सारी चीजों में आज फैक्ट बताया हूं। तो डेली मेरा दो से तीन मिनट रहेगा हिस्ट्री, माने आज के इतिहास के पन्नों में क्या है। तो इतिहास के पन्नों में जो आज घटनाएं घटेगी उसके बारे में आपको कम से कम डेढ़ से दो मिनट बात करूंगा, और फिर हमारी जो आज की घटनाओं की बात होगी उसके बारे में लेके चलेंगे, ठीक है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं तो सेशन को, और फिर हम शुरू करते हैं। तो यहां पर सबसे खतरनाक उसी समय जेपी आंदोलन, आपने नाम सुना होगा, जयप्रकाश नारायण आंदोलन, जो कहां पटना से मतलब बिहार से स्टार्ट हुआ था।
और वो एक बहुत बड़ा आंदोलन का रूप ले लिया था। जो बड़े बड़े छोटे छोटे जो आज बड़े बड़े लीडर का जो जन्म हुआ था, वो बोला जाता इमरजेंसी के समय में बड़े बड़े लीडर का उस समय जन्म हुआ था। चाहे बिहार के अभी जो वर्तमान में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार हैं, चाहे लालू प्रसाद यादव हैं, यूपी में मुलायम सिंह यादव हैं, तो उस समय जो पूरा हुआ था उस आंदोलन में तो नए नए लीडर का बहुत जबरदस्त आगमन हुआ था और तब जाके जनता पार्टी का सरकार का गठन हुआ था। आपने उसके बारे में बहुत।